Hi guys, welcome to MyOnlineCA। मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Trust Registration Process के बारे में। जी हाँ, तो आज के इस वीडियो में गाइस हम लोग डिस्कस करेंगे कि ट्रस्ट आखिर होता क्या है, कितने टाइप के ट्रस्ट होते हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है अगर आपको ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन करना है, प्लस ट्रस्ट और एनजीओ को कौन-कौन क्रिएट कर सकता है, ट्रस्ट के रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है, उसके एनुअल कंप्लायंस क्या-क्या है, कितनी आपको कॉस्टिंग लगने वाली, कितनी फीस लगने वाली है, ये सारी चीज़ें जानने को मिलेगी आपको इस वीडियो के अंदर। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं ट्रस्ट की, आखिर ट्रस्ट होता क्या है। तो देखिए, इंडियन ट्रस्ट एक्ट 1882 के अंदर ये बेसिकली यहाँ पे रजिस्टर्ड होता है। इसके अंदर क्या होता है, जो भी प्रॉपर्टी का ऑनर होता है वो सिंपली अपने जो राइट्स है वो एक ट्रस्टी को यहाँ पे ट्रांसफर कर देता है, ताकि उसका जो बेनिफिशियरी है यानी कि ऑलमोस्ट थर्ड पार्टी वो उसका बेनिफिट उठा सके। तो देखिए, ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा, मैं भी आगे जाके आपको एक परफेक्ट एग्जांपल देने वाला हूँ। साथ में गाइस ट्रस्ट के अंदर एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रस्ट डीड। अब ये ट्रस्ट डीड के अंदर काफी सारी चीजें मेंशन होती है कि इस ट्रस्ट का जो निर्माण है, फॉर्मेशन है, वो क्यों किया जा रहा है, उसका क्या रीजन है। साथ में गाइस जो भी यहाँ पे ट्रस्टी होगा, जो भी ऑथर यानी कि ऑनर होगा और जो भी बेनिफिशियरी होगा, उसकी सारी डिटेल्स के अंदर दी गई होती है। साथ में गाइस यहाँ पे ये जो ट्रस्ट की डीड होती है वो आपके लोकल जो डिवीजन होता है, जुरिस्डिक्शन जो होती है आपकी, उसके सब रजिस्टर के साथ में यहाँ पे रजिस्टर्ड होती है। साथ में गाइस मिनिमम दो ट्रस्टी यहाँ पे चाहिए होते हैं अगर कोई भी आपको ट्रस्ट की रिक्वायरमेंट है तो। गाइस बात करते हैं यहाँ पे ट्रस्ट कितने टाइप के होते हैं, तो दो टाइप के यहाँ पे सिंपली ट्रस्ट होते हैं, एक प्राइवेट ट्रस्ट होता है, एक पब्लिक ट्रस्ट होता है, जिसको हम लोग एनजीओ भी बोलते हैं। तो देखिए प्राइवेट ट्रस्ट के अंदर क्या होता है कि मान लीजिए अगर आप अपने फैमिली और रिलेटिव के बीच में एक ट्रस्ट क्रिएट करना चाहते हैं, मान लीजिए आपने देखा होगा कि मूवीज के अंदर कई बार जैसे कोई सन या फादर की जैसे कोई डेथ वगैरह हो जाती है तो उसके सन को प्रॉपर्टी के राइट्स तब तक नहीं मिल पाते हैं जब तक वो 18 साल का नहीं हो जाता है। तो वहां पे क्या करता है फादर, अपने सन के लिए यहाँ पे प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी के जो राइट्स है उसको सिक्योर करने के लिए वो सिंपली एक ट्रस्ट का यहाँ पे निर्माण करता है। उसके अंदर अपने जो रिलेटिव्स होते हैं उसको यहाँ पे एज ए ट्रस्टी बना देता है और जब तक उसका बेटा या बेटी 18 साल के नहीं हो जाते तब तक वो प्रॉपर्टी के जो राइट्स है वो सन एंड डॉटर के पास में ही रहेंगे, लेकिन उसको सिक्योर करने के लिए यहाँ पे ट्रस्टी अपॉइंट किया जाता है। सो गाइस इस टाइप की जो ट्रस्ट होते हैं वो सिंपली यहाँ पे प्राइवेट ट्रस्ट कहलाते हैं, जिसके अंदर आप खुद की प्रॉपर्टी जो है अपने फैमिली मेंबर्स के अंदर सिक्योर करने के लिए प्राइवेटली ग्रुप जो है बेसिकली एक ट्रस्ट यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। दूसरे टाइप के गाइस जो ट्रस्ट होते हैं वो बेसिकली पब्लिक ट्रस्ट होते हैं, जिनको हम लोग एनजीओ भी बोलते हैं। तो ये जो ट्रस्ट होते हैं वो सिंपली पब्लिक के लिए क्रिएट किए जाते हैं। ये एक रिलीजियस ट्रस्ट हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए किसी भी मंदिर के ट्रस्ट आप लोगों ने यहाँ पे देखे होंगे। इसके अलावा यहाँ पे गाइस कुछ जो ट्रस्ट होते हैं वो बेसिकली यहाँ पे Charitable Trust भी हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए आपको कोई भी हॉस्पिटल बनवाना है या मान लीजिए आपको कोई भी स्कूल वगैरह जो है उसका क्रिएशन वगैरह करना है, या फिर गाइस कई बार क्या होता है कुछ जो ट्रस्ट होते हैं वो रिलीजियस भी होते हैं, साथ में चैरिटेबल, दोनों ही यहाँ पे काम कर सकते हैं। तो इस टाइप के जो ट्रस्ट होते हैं जहां पे बेनिफिशियरी जो है अल्टीमेटली पब्लिक होती है, वो गाइस सिंपली यहाँ पे पब्लिक ट्रस्ट कहलाते हैं। अब गाइस बात करते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है जब भी आपको ट्रस्ट का क्रिएशन करना है। तो देखिए सिंपली यहाँ पे जो भी ट्रस्टर है, जो भी ट्रस्टी है, जो भी बेनिफिशियरी है, उन सभी के केवाईसी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, यानी कि पैन कार्ड और आधार कार्ड हो गया। इसके अलावा आपको एक रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस प्रूफ देना पड़ता है, जिसके अंदर आप electricity bill copy with the NOC या कोई भी रेंटल एग्रीमेंट वगैरह यहाँ पे क्रिएट करवा सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे ट्रस्ट को कौन कौन क्रिएट कर सकता है। तो देखिए वैसे तो यहाँ पे कोई भी क्रिएट कर सकता है, तो इसके अंदर सारे एचयूएफ शामिल हो जाते हैं, कोई भी कंपनी यहाँ पे क्रिएट कर सकती है, कोई भी माइनर के बिहाफ पे भी कोई भी बंदा ट्रस्ट को बना सकता है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन हो गया या कोई भी कंपनीज हो गई, तो सभी बंदे यहाँ पे जो है ट्रस्ट का निर्माण कर सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे ट्रस्ट के रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या होगा। तो देखिए पहले स्टेप के अंदर आपको एक ट्रस्ट का नाम यहाँ पे चूज आउट करना पड़ता है। उसके बाद में गाइस आपको डिफाइन करना पड़ेगा कितने आपके नंबर ऑफ द ट्रस्टीज है। उसके बाद में सिंपली आपको एक ट्रस्ट की डीड बनवानी पड़ेगी, जिसको हम लोग ट्रस्ट डीड बोलते हैं। इसके अंदर सारे टर्म्स और कंडीशन वगैरह मेंशन होती है। उसके बाद में सिंपली आपको अपने लोकली सब रजिस्ट्रार के पास में जाना पड़ेगा और उस ट्रस्ट डीड को यहाँ पे जो है अटेस्टेड करवाना पड़ेगा। उसके बाद में गाइस उस ट्रस्ट डीड के बिहाफ पे आपको सिंपली अपना एक पैन कार्ड या फिर अगर आप टीडीएस की रिक्वायरमेंट है तो आपको एक टैन नंबर भी यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। और एट the and उस पैन कार्ड और ट्रस्ट डीड के बिहाफ पे आप किसी भी बैंक के अंदर जाकर एक ट्रस्ट का यहाँ पे करंट बैंक अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पे कुछ ऑप्शनल लाइसेंस और परमिशंस भी होती है। फॉर एन एग्जांपल आप मान लीजिए एक एनजीओ क्रिएट कर रहे हैं जो बेसिकली यहाँ पे जो है चैरिटेबल एनजीओ है, तो उस केस में अगर मान लीजिए अगर आप यहाँ पे डोनेशन एक्सेप्ट करना चाहते हैं और जो भी डोनेशन यहाँ पे दे रहा है उसको सिंपली आप इनकम टैक्स की एग्जेम्पशन देना चाहते हैं, या आपको अपनी खुद की जो इनकम है उसके ऊपर भी आप इनकम टैक्स की एग्जेम्पशन लेना चाहते हैं, तो उस केस में आपको ट्वेल्व ए बेसिकली यहाँ पे जो है सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना पड़ता है। ये पांच साल के लिए होता है और उसके बाद में रिन्यू भी हो जाता है। तो उस केस में गाइस यहाँ पे आपको जो है बेसिकली ये सर्टिफिकेट एक सेपरेटली अप्लाई करना पड़ेगा। साथ में अगर आप फॉरेन से डोनेशन एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो एफसीआरए का भी यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, तभी आप ये चीजें कर पाएंगे। अगर गाइस यहाँ पे मैं एनुअल कंप्लायंसेस की बात करूँ तो यहाँ पे आपको जितने भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं, P and L statement, balance sheet वगैरह, वो सारी चीजें जो है एक ढंग से यहाँ पे मैनेज करनी पड़ेगी। साथ में जितने भी आप यहाँ पे डोनेशन वगैरह एक्सेप्ट कर रहे हैं उन सभी डोनर्स की यहाँ पे आपको लिस्ट मेंटेन करनी पड़ेगी। साथ में गाइस आपको एक सीए से यहाँ पे ऑडिट भी कराना पड़ेगा अगर आपको ऑलरेडी यहाँ पे टैक्स एग्जेम्पशन वगैरह मिल रहा है। और उसके साथ में आपको हर साल जो है, क्योंकि आपको एक सेपरेट पैन कार्ड यहाँ पे मिला हुआ है अपने ट्रस्ट का, तो आपको हर साल यहाँ पे इनकम टैक्स रिटर्न भी जो है फाइल करनी पड़ेगी। गाइस इस तरह से आप अपने ट्रस्ट का यहाँ पे क्रिएशन करवा सकते हैं। तो ट्रस्ट का यहाँ पे जो फॉर्मेशन है वो खुद यहाँ पे आप मत करिएगा, यहाँ पे डेफिनेटली आपको एक प्रोफेशनल टैक्स एक्सपर्ट की यहाँ पे हेल्प लेनी चाहिए। प्लस अगर आप हमारी कंपनी के यहाँ पे टैक्स एक्सपर्ट से यहाँ पे क्रिएशन करवाना चाहते हैं अपने ट्रस्ट का, तो लिंक मैं आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर आप मुझे ईमेल कर सकते हैं dev at the rate MyOnlineCA dot O R G के ऊपर, या आप मुझे टेलीग्राम के ऊपर, मेरा जो चैनल हेड है वो है देवयश पटेल करके, और ये सारी चीज़ें भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड करूंगा, जहां पे आप मेरे साथ one to one get in touch हो सकते हैं। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very much.